केंद्र की मोदी सरकार ने देश के बुजर्गों के लिए आईशमान यूजना के तहत लिए गए फैसले से पटना के बुजर्ग भी काफी खुश हैं और देश के प्रधानमंत्री को धनेवाद दे रहे हैं आई उसमान भारत यूजना के अंतरगत मोदी जी ने जो यह फैसला लिये हैं कि चाहे उसकी आर्थी किसी तरफ किसी प्रकार का क्यों नो हो यदि वह सतर बड़ से उपर का है तो उसको आईशमान कार्ड में जोड़ा जाए यह फैसला यह निर्ने उनका स्वागत योग है औ और उमीड करते हैं कि भविस्य में ऐसे ही लोग कर लियान योजना लाग करके डेस को खुसार बनावेंगे लोग को खुसार बनावेंगे मरेंग मोडी जी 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 तरह से सतर बड़ से उपर के बुजर्बों के लिए जो आईशमान भारत योजना के तहट पांच लाग रुपे है एक साल के लिए अब तकी बड़ पांच लाग रुपे है जी किस्टा ब्याकर में जो पैसला यह ने किया है यह बहुती प्रसंस न देश के यसस्वी प्रधान मंत्री आदर्मिय नरेंदर मोडी जी की महतो कांशी परियोजना आयुशमान भारत योजना जिसके तहट आज देश में 11 करोड परिवार और 50 करोड लोगों तक पहुंचने का लक्ष है जिसको पूरा करनी की दिशा में आज केंदर सरकार प्रकार से आज भारती जनता पार्टी और खास करके भारत सरकार देश के बुजुर्गों को पूर्वजों को एक सम्मान के तहट और उनके स्वास्त की चिंता करते हुए जिस प्रकार से काम कर रही है यह निश्चित रूप से अविश्मर्णी है